Hello and welcome to my vlog आज का वीडियो बहुत स्पेशल एकीब की आज की वीडियो में होगा जंग खुलेयाम जंग अब आप लोग सोच रहोंगे जंग किस बात की अरे भाई ऐसा जंग अकसर हुआ करता था काफी दिनों पहले एक वक्त था जब हमारे घर में हम अकसर ये खेल खेलते थे जिस खेल का नाम है चाइनिज चेकर और मैं हमेशा जीतती थी ये बात कोई अडमिट नहीं करेगा लेकिन आप सब को मैं बोल दी तो आज घर की सफाई करते करते मुझे वो गेम मिल गया है जिसे अब मैं और ममी खेलने वाले है तो चलिए खेल को शुरू करते हैं ये है चाइनिज चेकर की बोड और इन बॉल से ये खेला जाता है ये बोड कही जगा से तूट गया है और डिबिया का धकन भी तूटा हुआ है इससे आप अंदाजा लगाए सकते हो ये कितना पुडाना है तो हम तयार है अब होगा मैच रेड वर्सस रेड क्योंकि ये कलर भी मेरी ममी का फेबरेट कलर है तो इन्हें रेड देती हूँ और मैं लेती हूँ ग्री हूँ और यहाँ सिपाही मैदान में उतर चुके है जंग की तैयारी जोडों शोडों से चल रहे है ये कुछी समय में खेल शुरू हो जाएगा आप मेंसे जिनको इस गेम के रूल्स के बारे में पता नहीं उन्हें में बता देती हूँ ये गेम 2-6 लोग खेल सकते है बोर्ड में जो ब्लैक कलर का रस्ता बना हुआ है इसी रस्ते से आप अपने सिपाही को आगे लेके जाएगे एक बार में एकी स्टेप आप जा सकते हो लेकिन अगर सामने और वी बॉल्स हुए तो आप जंप भी कर सकते हैं और यहाँ खेल शुरू हो चुका है और आई होप मैं ही जीतूंगी वैसे मम्मी से जीतना काफी मुश्किल है अपकोर्स उन्होंने ही हमें सिखाया है लेकिन मैं ही जीतूंगी गेम रोमान चक मोड़ तक पहुँच गई है नहीं पता कौन जीतेगा चांसस इक्वेल है दोनों तरफ से कोशिश जारी है एक बार फिर से मैं आप सबको याद दिला देती हूँ मम्मी का रेड है और मेरा ग्रीन जो घर में सबसे पहले पहुचेगा वही जीतेगा वैसे आप लोग किसके साइड हो मेरे साइड हो ना क्योंकि मैं जीतूंगी तो पार्टी दूंगी और इसे के साथ मम्मी ने पहला कदम घर पे रख दिया है अब मुझे बहुत सोच समझ कर अपनी चाले चलनी होगी क्योंकि वो मुझे अभी एक स्टेप आगे है यहाँ जो लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हूं थैंक यू वेरी माच आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को शेर करें लाइक करें और कॉमेंट भी जरूर करें और जिनोंने नहीं किया है आपकी जानकारी में उनसे करवा है इतना फेबर तुम्हें आप सब सब मांग सकते हूं क्यों मांग सकती हूं न खेर अभी गेम पे फोकस करते हैं मैंने भी घर पे एंट्री मार दी है और अभी हिसाब बड़ा-बड़का है देखते हैं आगे क्या होता है दोनों तरफ के खिलारी अपने दिमाग को मैनत मजदूरी करा रहे लेकिन अल्टिमेटली जीतेगा कौन ये देखने की बात है और यहापर गेम काफी आगे बढ़ चुका है अब ज्यादा टाइम नहीं लगेगा कुछी देर में पता चल जाएगा कौन विनर है आई थिंक मैंने काफी सही चाल चली है और अगर मेरा अंदाजा सही रहा तो जीतूंगी मैं ही यहाँ मुझे आप लोगों के साथ एक हैपी मोमेंट शेयर करने का मन कर राए एक बार कॉलेज में यही चाइनिज चेकर का गेम हुआ था जिसमें मैंने ट्रोफी जीती थी सच में अभी यह ट्रोफी कहा रखा है मुझे नहीं पता एक्च्वेली मुझे ढूड़ना चाहिए अक्टर रोल इट्स माई एचिवमेंट आई प्रॉमिस मैं इसे ढूड़नूंगी और आप लोगों के साथ शेयर जरूर करूंगी और यहां लगबग जीत की और मेरी कदम बढ़ रहे लेकिन अभी भी कुछ कहा नहीं जा सकता चाले तो बहुत ही बढ़िया चली है लेकिन लास्ट टाइम बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है कि एक गलत स्टेप और आप कही स्टेप पीछे चले जाते हो अभी मेरा तीन बहारे और लगबग मुझे चार स्टेप्स लगेंगे इन्हें अंदर लाने में और ममी को बहुत सारे स्टेप्स लगेंगे और इसी के साथ मैं खुले दिल से एलान करती हूँ इस जंग की विज़ता मैं हूँ येस I am the winner अरे ममी एक सकंड रुकी भी नहीं वो अपने काम में लग गई ऐसे कौन इग्नोर करता है मैं तो अपनी जीत की खुशिया बाटने वाली थी पर यहां से जलने की भू आ रही है पोई ना फिर से हम उन्हें बदला लेने का मौका जरूर देंगे दोस्तों जैसे का आप सबने देखा है once a winner, always a winner मैं जीत गई हूँ और ममी हार गई हूँ इस बात के मुझे बहुत खुशी है तो इसे खुशी के साथ मैं आप सबसे लेते हूँ विदा मिलती हूँ अगले वीडियो में कुछ और स्पेशिल के साथ पिल्दा, बाइब बाइब